यहां पर एक लड़की सड़क पर कहीं जा रही थी और वो रास्ते में अपने मॉम को फोन करके ये बताती है कि वो जल्बी ही घर आने वाली है कि तबी इस लड़की को सड़क पर पड़ा एक फोन दिखाई देता है जिस पर किसी का कॉल आ रहा था वो लड़की फोन को उठाने जाती है लेकिन सड़नली पीछे से कुछ लोग आते हैं और उसे किड्नेप कर लिया जाता है और फिर किड्नेपर्स उसे वेन में भर कर कहीं पर ले जाते हैं अब सींग चेंज होता है और एक रूम में आता है जहाँ पर यह लड़की पड़ी हुई थी और जब यह नीन से उठती है तो यह देखती है कि यहाँ पर दो और लड़किया केद है जिनके नाम थे लीली और एलीसन और जिस लड़की को जस्ट अभी-भी यहाँ पर लाया ग की कोशिश की तो उन्हें सभी को गन से उड़ा दिया जाएगा उन्हें तब तक यहाँ पर रहना है जब तक कि उनकी बारी नहीं आ जाती और वह पूरे समय CCDV केमरा के कैद में रहेंगी किड़नेपर के जाने के बाद में लीली कायरा को यह बताती है कि यहाँ पर पहले तीन और लड़किया थी जिनने यहां से ले जाए गया और उन्हें बस उस लड़की की चिखने की आवाजा सुनाई दी इन सभी लड़कियों के हाथ और पेर दोनों बंदे हुए थे यह ठीक से चल भी नहीं सकती थी कायरा जैसे तैसे खड़की तक जाती है और वहां से ब मिले हुए थे फिर लेली कायरों को यह बताती है कि वो रैश्यन है और एलिस एक इंगलिश लड़की है और कायरा एक पूर्तोगाली लड़की थी यहां पर जितने भी लड़कियों को लाए गया था सभी अलग अलग देशों की थी उनके साथ में यहां पर क्या किया जाता कि वो आखिर कार है कहां पर और उनका किडने पर हर टाइम कमरे के बाहर चोकिदारी करता रहता है जिसके बाद में किडने पर अपने आदमी के साथ में आता है और उनने खाना दे कर जाता है जो कि यह एनिमल के बरतन में था और यह तीनों ललकिया जानूर जैसे ही खाना राइट को देखती है और यहीं था रेड्रूम फिर यहां पर कायरा के फ्लैच्भेक को दिखाया जाता आ है जब कायरा अपने घर से निकल रही थी 파टी के लिए व एक पाटी में जाती है जहां पर उसकी मुलाकात एक लड़के से होती है जिसके साथ वो पार्टी में ही मेक आउट करती है पब्लिक प्लेस में ACVC हरकत करते हुए उन्हें कलब का बाउंसर देख लेता है और वो कायरा को पार्टी से बाहर निकाल देता है जिस बाउंसर ने कायरा को पार्टी से बाहर निकाला था वो kidnapper के साथ मिला हुआ था और वो कायरा के बाहर जाते ही kidnapper को phone कर देता है और kidnapper कायरा को यही से kidnapp करके ले जाते हैं अब यहांपर प्रेजेंट में kidnapper अपने dad से phone पर बात करता है जहांपर उसका dad उसको यह बोलता है कि किसी भी लड़की को कोई भी मारे नहीं और उन्हें पीटा ना जाए उन सभी लड़कियों को बिलकुल परफेक्ट रखा जाए क्योंकि जितनी ज़्यादा वो खुपसूरत दिखेगी उतनी ज़्यादा उनकी वैल्यू रहेगी फोन कट करने के बाद में ये किड्नेपर ये सारी बाते अपने आदमियों को समझाता है कि लड़कियों को मारे पिटे नहीं उन्हें अच्छे सा रखे जितनी ज़्यादा वो परफेक्ट रहेगी उतनी ज़्यादा उनकी कीमत होगी जब kidnapper और उसके आदमी बाते कर रहे थे तो कायरा और बाके की लड़किया दूसरे रूम से उनकी बाते सुन रही थी इन सभी को ये लगता है कि यहां से उन्हें बेचा जाएगा और उन्हें प्रोस्टिटूट के धंदे में धकेल दिया जाएगा लेकिन लिली ये बोलती है कि यहां पर ऐसा भी हो सकता है कि उनके औरगन को निकाल कर ब्लेक मार्केट में बेचा जाए क्योंकि जिन भी लड़कियों को यहां से ले जाया गया है उन्हें उनकी तेज़ चीके सुनाई दिये वो भी कई गंटों तक जिसके बाद में हम यह देखते हैं कि किडनेपर का डेड और उसकी वाइफ किडनेपर को एक घंटे के अंदर शोर चालू करने को कहते हैं जहाँ पर हम यह देखते हैं कि कई अलग-अलग कंट्रीज के लोग अपने अपने लेप्टॉप या फिर टैबलेप पर लॉग इन करते हैं, फिर लिली किड्नेपर से सिगरेट की डिमांड करती है, और जैसे किड्नेपर गेट खुल कर अंदर आता है, तो सारी लड़कियों को एक दूसी लड़की की चीखने की आवज़े सुनाई देती है, और यह आवजे रेड रूम से आ रही थी, दरसल रेड रूम एक टॉर्चर रूम होता है, जिससे ओनलाइन डार्क वेपर ब्रोडकस्ट किया जाता है, यहाँ पर वीवर्स को बायर्स केते हैं, जो कि ओनल प्रेस नहीं किया जा सके, यह बायर्स काफी जदा अमीर लोग होते हैं, जो कि अपनी फ्रस्टेशन को रेड रूम पर निकालते हैं, और फिर इस रेड रूम में टॉर्चर का खेल शुरू होता है, यहाँ पर एक लड़की बेड से बंदी हुई थी, और उसे ऑनलाइन ड जब तक कि उसकी मौत न हो जाए, वो आदमी बायर के कहे अनुसार, उसे इतना मारता है, इतना मारता है कि उसकी मौत हो जाती है, और सारे बायर्स इस शो को इंजोई करते हैं, इन में से कुछ बायर्स तो ऐसे होते हैं, जीने अपनी पत्नी से ज़्यादा मज़ा, इन डे लेकिन कायरा जैसे तेसे सभी को भागने के लिए मना लेती है और ये रात को प्लान बनाते हैं यहां से भागने का जैसे ही आदी रात होती है और किड्ने पर सरबाकी के लोग सो रहे होते हैं तो ये तीनों लड़की खिड़की के पास जाती है और कायरा जैसे तेसे इस लिल्की से बाहर आती है और वो जैसे ही जमीन पर जम्प मारती है तो नीचे जमीन पर नुकीले कीले बिची हुई थी जो कि लिली के हाथों और पेरों में धस जाती है लिली की चीखने की आवाज को सुनकर किड़ने पर और उसके आदमी वहाँ पर पहुचती है तो यह कमरे में छोड़ दिया जाता है जब किड्नेपर के डेड को ये पता चलता है कि लीली और बाकी की लड़कियों ने यहां से भागने की कोशिश की है तो वो नाराज हो जाता है लेकिन वो खुझ भी होते हैं क्योंकि एलिस को कुझ भी हुआ था उन सभी के लिए एलिस से सबसे ज़्यादा कीमती थी चुकि एलिस बहुत ही ज़्यादा इनोसेंट लड़की थी किड्नेपर की मॉम की अनुसार अब बारी थी एलिस की एलिस को मासूमियत को देखकर एकसाइट हो जाते हैं और सभी में रेस लगती है कि सबसे ज़्यादा बीडिंग कौन करेगा और एलिस को कौन जीतेगा एलिस के उपर बड़े बड़े शीपका दिया जाता है और फिर उसके गुटंों पर तब तक हैमर से मारते हैं जब तब कि उसके गुटने तोट नहीं जाते है और उसके पेरों से उसकी हडिया बार नहीं आ जाती एलिस का मो तो सूपर गलू से चिपका हुआ था वो चीक भी नहीं पा रही थी लेकिन जैसे जैसे वो चीक नहीं कोशिश करती है तो उसके होट फट जाते हैं धीरे धीरे एलिस की उंगलिया भी काट दी जाती है बायर के अनुसार फिर टॉर्चर करने वाला आदमी एलिस के टॉप को फाड़ कर उसके चेस्ट पर एक कटर से बायर का नाम लिखता है और उसके चेस्ट से वो वो चमड़ी निकाल देता है लेकिन बायर एलिस की इस मेथट को नहीं देख पाता क्योंकि उसका नेट बंद हो जाता है पावर कट होने के कारण एलिस का बायर ये शो मिस कर देता है और वो बहुत ज़दा फ्रस्टेट हो जाता है क्योंकि उसका बहुत बड़ा अमाउंट एलिस पर लगा हुआ था यहाँ पर टॉर्चर करने वाला आदमी धीरे धीरे एलिस के शरीर की चमली निकालता है और उसकी बाड़ी के पार्ट्स को काट-काटकर बाहर निकाल कर केमरे की ओर दिखाता है और फिर इन दी एंड एलिस की मुत के साथ ये रेड़ूम का शो एंड हो जाता है Alice का बायर बहुत ज़्यादा frustrated था वो अपनी बीवी और अपने बच्चे से बहुत ज़्यादा परेशान हो गया था फिर ये बायर किड्नेपर को Red Room की वेबसाइट पर मेसेज करता है और उससे कहता है कि उससे एक private show चाहिए जिसके लिए वो 4 मिलियन डॉलर भी चुकाने को तयार है लेकिन उससे इस show में कोई लड़की नहीं बलकि एक छोटा बच्चा चाहिए जिसके लिए ये किड्नेपर राजी हो जाता है और वो 4 मिलियन डॉलर के लिए इस बच्चे को टॉर्चर करने के लिए भी रेडी थे फिर जल्दी किड्नेपर एक बच्चे को किड्नेप करने के लिए शेर के लिए निकलते है किड्नेपर का बॉस यही पर था कायरा और लिली के पास में कायरा किड्नेपर से उसकी गंच छुडाने की कोशिश करती है और इस लड़ाई में कायरा से किड्नेपर की गंच चल जाती है और वो सीधा लीली के शरीर में जाकर गुशती है जिससे की लीली वही पर मर जाती है कायर यहां से निकल कर Red Room में पहुशती है जहाँ पर वो यह देखती है कि Alice पलंग पर बंदी हुई है और वो मरी पड़ी है कायरा देखती है कि एलिस के साथ में यहाँ पर एक और आदमी है जो की वेबसाइट का उपरेटर था और उसे भी यहाँ पर किड्नेफ करकर ही लाया हुआ था चूँकि उसे यह पता था कि डार्क वेबब की वेबसाइट को क Judaism केंसे ऑपरेट किया जाता है इधर ये किड्नेपर एक बच्चे को पकड़ कर ला चुके थे, लेकिन कायरा दोनों किड्नेपर को गोली समार कर बच्चे को बचा लेती है और वो उसे कार में बेठा कर यहां से बाहर भागने की कोशिश करती है वो बस कार स्टार्ट करी रही थी कि तबी किड्नेपर का बॉस उसके चेहरे पर एक एकसे से अटेक करके कायरा को यही पर निप्टा देता है किड्नेपर कायरा को खत्म करता है और किड्नेपर को वेबसाइट को ओपरेटर एक गन से शूट करके उड़ा देता है जिसके बार में operator बच्चे को drive करके share ले जाता है और उसे रास्ते में ही छोड़कर चला जाता है जब boss यानि की kidnapper के dead को ये पता लगता है कि सब मारे गए हैं और red room खत्म हो चुका है तो boss एक लड़की को call करता है जो कि एक दूसरा ही red room चला रही थी जिसमें लड़की को नहीं बलकि लड़के को torture किया जा रहा था जिससे बहुत सी request करता है कि उसका red room बंद हो गया है और वो एक हफते के बाद में ही चाल होगा तो दोस्तों ये movie based है red room के उपर यहाँ पर कायरा को सड़क से kidnapper करकर उठा लिया जाता है और कायरा को पता लगता है कि वो एक अलगी देश में है जहाँ पर और भी कई सारी देशों की लड़किया मुझूद है और इन सबी को यहाँ पर red room के लिया लाया गया है red room एक dark web platform होता है जहाँ पर लड़कियों को live torture किया जाता है और बायर्स को दिखाया जाता है red room का मतलब लाल कलर का कमरा नहीं होता बलकि यह एक platform होता है जो की dark web पर चलता है जिसे अलग-अलग देशों के लोग देखते हैं और वो उनकी according यहाँ पर लोगों को torture करते हैं यहाँ पर पहले लड़कियों को online दिखाया जाता है जिसके बार में सबी उसके ओपर bidding करते हैं और जो भी व्यक्ति इस bidding को जित लेता है तो उसकी method से ही उस लड़की को torture किया जाता है दोस्तो वेसे तो ही माना जाता है कि red room असली में भी dark web पर operate होते हैं और इनकी deal होती है क्रिप्टो करनसी में क्योंकि क्रिप्टो करनसी को trace नहीं किया जा सकता रेटरूम से लेटेड बहुत सारे वीडियो आपको online यूट्यूब पर मिल जाएंगे जहाँ पर रेटरूम को detail में बताया है तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करका ज़रूर बताईएगा और अगर आपने हमारे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया हो तो सब्स्राइब कर लेजिएगा क्योंकि और भी कई सारे वीडियो हम जल्दी लेकर आएंगे